सो हे फ्रेंड शाम को बज रहे हैं पाँच और मैं जा रही हूँ टेरेस में कपड़े लेने के लिए। अभी उठी हूँ थोड़ी देर रेस्ट करने के बाद में मैं फेस वगैरह वॉश किया और इसके बाद में थोड़ा सा बस लिप बाम वगैरह लगाया है। और देखिए आपको टाइम दिखाती हूँ कितना टाइम हो रहा है। तो ये देखिए पाँच बज कर के पाँच मिनट हो रहे हैं। तो आप लोगों ने देखा कि टाइम हो रहा है फाइव ओ क्लॉक के अराउंड और धूप अभी गई नहीं है, धूप है और बेटू वहाँ पे बैठे हुए हैं, अपना गेम खेल रहे हैं और अभी वर्क करके उठे हैं थोड़ी देर पहले। चलते हैं टेरेस में और कपड़े लेके आते हैं। तो चलिए चलते हैं। और धूप तो अभी बहुत तेज़ है <laughs> बट कपड़े तो उठाने ही है। तो ये देखिए धूप आप, ये देखिए धूप अभी इतनी है और ये पड़े थे कुछ कपड़े। सो फ्रेंड कपड़े उठा लिए हैं, अब चलिए चलते हैं नीचे, इनको फोल्ड करके रख दें चल करके। तो फ्रेंड चलिए कर लेते हैं कपड़े को फोल्ड और फिर इसके बाद मैं आप लोगों से मिलती हूँ। सो फ्रेंड यहाँ पे सारे कपड़े फोल्ड कर दिए हैं, अब इनको रख देते हैं इनके प्लेस में। तो ये बेटू के कपड़े बेटू के साइड में जाएँगे। तो बस पापा जी के लिए चाय बनाऊँगी और अपने लिए भी, तो बस चाय एंजॉय करेंगे। बेटू को मिल्क बना के दे देंगे और दूध में गर्म करने के लिए देख रहे। अब मुझे याद आया, जब मैंने चाय का नाम लिया तो मुझे याद आ गया। तो ये देखिए मैं दूध गर्म करने के लिए रख गई हूँ किचन में। लाइटिंग कम है, सो ये मैंने दूध गर्म करने के लिए रख गई थी। फाइव थर्टी के अराउंड हो गया है टाइम, तो बस इसके बाद मैं चाय बनाऊंगी।
सो फ्रेंड, चाय वगैरह पीने के बाद मैं आ गई हूँ मैं किचन में और किचन में बनाने जा रही हूँ एक अलग तरीके की दाल। ये खड़ी मसूर की दाल है, साबुत मसूर जिसको कहते हैं, तो वही मैं बनाने जा रही हूँ। तो इसके लिए मसाला वगैरह सब तैयार कर लिया है, दाल बॉईल करने के लिए रख दिया है। यहाँ पे मैंने अनियन टमाटो वगैरह सब कुछ साथ में ही चॉप कर लिया है और यहाँ पे लगा लूँगी आटा। तो देखिए आटा वगैरह लग गया है, दाल भी बन चुकी है, बस इसको फ्राई करना है। तो चलिए इसको फ्राई कर लेते हैं, फिर इसके बाद में आप लोगों से मिलती हूँ मैं।
तो फ्रेंड यहाँ पे दाल वगैरह मैंने सारा बना ली है और आटा लगा के रख दी है। दाल भी बन चुकी है, फ्राई हो गई है। आज खड़ी मसूर की दाल बनाई थी तो वो। और अब किचन का काम ऑलमोस्ट आधा ख़त्म ही हो चुका है। अब चपाती तब बनाऊंगी जब पापा खाएंगे, तभी चपाती बनाऊंगी। और अभी मैं जा रही हूँ पूजा करने के लिए, क्योंकि शाम का टाइम हो गया है, सात बजने वाले हैं और संजवाती का टाइम होने वाली है। तो फ्रेंड यहाँ पे मेरी पूजा वगैरह हो गई है, देखिए जोत जल रही है। और पूजा वगैरह करने के बाद में अब मैं बनाने जाऊंगी पापा के लिए चपाती, क्योंकि पापा जी आ चुके हैं, तो उनके लिए खाना लगा दूं। तो बस वो खाना खा लेंगे। इसके बाद मैं किचन वगैरह क्लीन करूँगी और फिर आप लोगों से मिलूँगी मॉर्निंग में।
सो फ्रेंड, ये नेक्स्ट मॉर्निंग की क्लिप है और मैं बनाने जा रही थी सब्ज़ी। एट ओ क्लॉक के अराउंड टाइम हुआ था और यहाँ पे मैं बंद गोभी की सब्ज़ी बनाने जा रही थी। तो मैंने सोचा आप लोगों के साथ में शेयर कर देती हूँ। तो डिटेल में तो नहीं, लेकिन हाँ बना रही थी तो मैंने सोचा दिखा देती हूँ। तो बस इस तरीके से मैं सब्ज़ी बना रही हूँ, तो बना लेती हूँ, फिर आप लोगों से मिलती हूँ।
Hello everyone, good morning, welcome back to my channel Neelu style corner. और बताइए कैसे हैं आप सब लोग? आई होप आप सब लोग अच्छे से होंगे और अपना ध्यान रख रहे होंगे, अपनों का ध्यान रख रहे होंगे। एंड इसी होप के साथ में कि आप मेरा भी सपोर्ट करेंगे और मेरे वीडियो को फुल वॉच करेंगे। तो अपने ब्लॉग को मैं स्टार्ट करती हूँ मॉर्निंग से। तो मेरा काम सारा अभी पड़ा है, अभी काम कुछ भी नहीं हुआ है घर का, क्योंकि अभी बेटू स्कूल गए हैं और बेटू के बाबा को कहीं बाहर जाना था, वो वहाँ गए हैं। तो लोगों के लिए ब्रेकफास्ट बनाया, ब्रेकफास्ट बनाने के बाद में उन लोगों को ब्रेकफास्ट वगैरह करा करके और मैंने कहा पहले ये लोग चले जाएं, फिर इसके बाद में मैं घर के सारे काम करती हूँ। और टाइम हो रहा है नाइन ओ क्लॉक होने वाले हैं, फाइव मिनट बाकी हैं। ये देखिए, तो नाइन ओ क्लॉक होने वाले हैं और धूप काफ़ी अच्छी निकल आई है, धूप तो काफ़ी अच्छी निकल ही रही है और घर का सारा काम फैला पड़ा है। ये देखिए, अभी ये सारा सामान मुझे एक सा करना है, पूरी क्लीनिंग करनी है, डस्टिंग करनी है, झाड़ू एक बार लग चुकी है। और ये देखिए किचन में ये बर्तन पड़े हुए हैं, इन्हें भी वॉश करना है। अभी काउंटर टॉप वगैरह मैंने सारा साफ़ कर दिया था, तो इसको मैंने साथ ही साथ साफ़ कर दिया था, क्योंकि किचन में जैसे ही मैंने ब्रेकफास्ट वगैरह दिया, मेरे पास टाइम था, तो मैंने सोचा काउंटर टॉप वगैरह साफ़ कर देती हूँ। फिर नीचे वाली किचन में गई, वहाँ पे भी बर्तन वगैरह थे, वहाँ पे क्लीन करके और वहाँ की क्लीनिंग करने के बाद में तब मैं ऊपर आई हूँ। अब मैं उन्हें ऊपर की क्लीनिंग करूँगी। तो देखिए अभी बेड वगैरह सारा कुछ फैला पड़ा हुआ है, इसको भी अरेंज करना है एक साथ। और बेटू को नहला के तैयार करके स्कूल भेज दिया है, तो वो स्कूल चला गया है। अब मैं करती हूँ अपना काम, तो चलिए जल्दी से काम स्टार्ट करते हैं और फिर इसके बाद में आप लोगों से मिलते हैं। सो फ्रेंड, मेरे घर का सारा काम हो गया है, क्लीनिंग वगैरह सब कुछ हो गई है, बर्तन वगैरह वॉश कर लिए हैं और मॉपिंग वगैरह भी हो गई है। तो फ्रेंड अब मैं जाऊंगी नहाने के लिए और नहाने के बाद में फिर मैं दूसरा ब्लॉग स्टार्ट करूंगी। तो इस ब्लॉग को मैं यहीं पे एंड करूंगी, और क्योंकि रात से इवनिंग से चला आ रहा है ब्लॉग, तो इसको मैं अभी एंड करूंगी और नेक्स्ट ब्लॉग में आप लोगों से मिलूंगी। तब तक के लिए bye bye, take care, thanks for watching.